C.I.E.T. N.C.E.R.T. द्वारपस्तुत है कक्षा चार की पाठे पुस्तक हमारे आसपास का पाठ पंद्रह मंडी से घर तक प्रिष्ठ 119 रात में दिन मैं फैशाली हूं मेरे बाबुजी सबजी बेचते हैं इस काम में अम्मा, भाईया, छोटू और मैं भी मदद करते हैं पता है हम काम कब शुरू करते हैं? सुबह के तीन बजे जब बहुत से लोग गहरी नीद में सोय होते हैं तब हम अपना काम शुरू कर देते हैं बाबुजी, अम्मा, भाईया और मैं पिछले दिन की बची हुई सबजियां बोरियों और टोकरियों में से निकालते हैं ताजी सबजियां जो मंडी से लानी होती हैं कभी-कभी छोटू भी इस काम में मदद करता है काम को निबडा कर जब सब चाय पी रहे होते हैं तो टेम्पो के हौन की पौँ-पौँ सुनाई देती है फिर बाबुजी, भाईया और चाचू मोहले के और लोगों के साथ टेम्पो में सबजी लेने मंडी जाते हैं प्रेश्ट 120 क्या तुम्हारे घर में भी किसी को सुबह बहुत जल्दी उठना पड़ता है? किस समय? किस काम के लिए? दिन की तैयारी बाबुजी के जाने के बाद छोटू, अम्मा और मैं पिछले दिन की बच्ची सबजीयों को बोरी पर रख कर पानी छिड़कते हैं सुबह लगभग साड़े छे बजे तक बाबुजी मंडी से ताजी सबजीयों के टोकरे और बोरे लेकर घर पहुँच जाते हैं उस समय तो मानो घर में ही सबजी मंडी लग जाती है बैगन, आलू, टमाटर, भिंडी, पेठा, घीया, मिर्ची, आदी सब चारो तरफ दिखते हैं घर के सब लोग मिलकर इन सबजीयों को छाटते हैं जो सबजीयां कच्ची होती हैं और बेचने के लिए तयार नहीं होती उन्हें अलग रख देते हैं ये सब काम जल्दी-जल्दी खत्म करने की कोशिश होती है जिससे बाजार जल्दी पहुँचा जा सके 7 बजे तक सबजीयों को ठेले पर लगा कर बाबुजी और भाईया बाजार चले जाते हैं बाबुजी कहते हैं कि अगर देर हो जाए तो ग्राहक दूसरे सबजी वालों से सबजीयां खरीद लेते हैं बाबुजी के जाने के बाद मैं स्कूल के लिए जल्दी जल्दी तयार होती हूँ मुझे भी तो साड़े साथ बजे तक स्कूल पहुँचना होता है बाबुजी बाजार में छोटू का स्कूल दो पहर का है वह थोड़ा आराम करके बाबुजी और भीया के लिए नाश्ता लेकर बाजार पहुच जाता है थोड़ी देर वह ठेले के पास रहता है फिर दोपहर में स्कूल चला जाता है कभी कभी शाम को स्कूल के बाद भी वह बाबुजी की मदद के लिए उनके पास जाता है बाबुजी पिछले दिन की बच्ची हुई सब्जियों को पहले बेचने की कोशिश करते हैं प्रिष्ठ 122 बाबुजी पिछले दिन की सब्जियों पहले बेचने की कोशिश करते हैं वे ऐसा क्यों करते होंगे क्या तुमने कभी सूखी या सड़ी गली सब्जी देखी है कहां तुम्हें कैसे पता चलता है कि सब्जी खराब हो गई है छोटू अपने परिवार की मदद करता है आपके विचार में छोटू ने इससे क्या सिखा? आप अपने परिवार के बड़े लोगों की मदद कैसे करते हैं? जैसे जैसे पिछले दिन की सब्जियां बिक्ती जाती हैं भहिया बोरियों में से ताजी सबजिया निकाल कर ठेले पर लगाते जाते हैं साथ ही सबजियों पर पानी छिड़कते रहते हैं जिससे वे सूख ना जाएं खास कर गर्मियों में बाबुजी और भहिया रात को दस बजे तक सबजिया बेचकर घर लोडते हैं तब तक मैं और छोटू तो सो ही चुके होते हैं घर के बाकी सब लोग 11 से साड़े 11 बजे तक ही सो पाते हैं केवल 4 घंटे बाद सुभा 3 बजे शुरू होता है हमारे परिवार का नया दिन हम तुम्हें कुछ समय बता रहे हैं तुम्हें बताना है कि उस समय तुम और वेशाली क्या क्या कर रहे होते हो समय सुभा के 3 बजे वेशाली क्या करती है और तुम क्या करते हो सुभा के 6 बजे वेशाली क्या करती है और तुम क्या करते हो रात के 10 बजे वेशाली क्या करती है और तुम क्या करते हो तुम्हारे घर में सबजियां कहां से आती हैं? उन्हें कौन लाता है? प्रिष्ठ 123 सबजियों के साथ कुछ खेल अब की बार जब घर से भिंडी आए, तब कुछ भिंडी लेकर देखो क्या ये सब भिंडियां एक ही नापकी हैं? उन्मी से सबसे लंबी और सबसे छोटी भिंडी चाटो और नापकर लिखो क्या उनके रंग एक से हैं? क्या वे एक जितनी मोटी हैं? दो भिंडियों को लंबाई में काटो क्या उन्में एक जितने बीज हैं? कौपी में उनके चित्र बनाओ सीमा की मम्मी बाजार से कुछ फल सब्जियां लाई हैं जिन्हें चित्र में दिखाया गया है चित्र में उन्हें ढूंडो और रंग भरो तथा उनका नाम भी वहीं लिखो प्रिष्ठ 124 पता करो यहां पर कुछ फल और सब्जियों की सूची दी गई है उनमें से कौन-कौन से फल और सब्जियां पहले खराब हो जाएंगे और कौन से कुछ दिन तक रखे जा सकते हैं उनके नाम तालिका में ठीक जगह पर भरो तुम अपनी तरफ से कुछ और नाम भी सूची में डाल सकते हो तालिका में दो कॉलम बनाओ एक जल्दी खराब होने वाले फल और सब्जियां कॉलम दो कुछ दिनों तक रखे जा सकने वाले फल और सब्जियां अब हम तुमें फल और सब्जियों के नाम बताते हैं पालक, आलू, केला, टमाटर, नाशपाती, चीकू, अनानास, लौकी, प्याज, फूल गोभी, खीरा, अंगूर, अदरक इन में से कुछ फल और सब्जियां छूने से चिकनी लगती हैं और कुछ खुर्दुरी इनके नाम चाट कर सही सूची में लिखो सूची हैं चिकनी सब्जियां और खुर्दुरी सब्जियां प्रिष्ट 125 किसी एक फल या सबजी का नाम लिखो जो तुम्हें उठाने में सबसे भारी लगे उसका चित्र कौपी में बनाओ तुमने जो फल और सबजियां खाई हैं उनमें से सबसे हलका फल या सबजी कौन सी है उनके नाम लिख कर कौपी में चित्र बनाओ तीन ऐसी सबजियों के नाम लिखो जिन में बीज नहीं होते हम एक तालिका दे रहे हैं उसे पूरा करो तुम इसमें अपनी पसंद के तीन और नाम जोड सकते हो तालिका है सेब, रंग रिक्तिस्थान, लंबाई रिक्तिस्थान, मात्रा आधा किलो, दाम रिक्तिस्थान, केला, रंग रिक्तिस्थान, लंबाई रिक्तिस्थान, मात्रा एक दर्जन, और दाम रिक्तिस्थान आलू, रंग रिक्तिस्थान, लंबाई रिक्तिस्थान, मात्रा आधा किलो, दाम रिक्तिस्थान इसमें तुम अपनी पसंद के तीन नाम और जोड सकते हो अपने इलाके के किसी सबजी बेचने वाले व्यक्ति से बात चीत करो उनसे ये प्रश्ण पूच कर कौपी में एक छोटी सी रिपोर्ट बनाओ उनका नाम क्या है? उनकी घर में कितने लोग हैं? कितने बच्चे हैं? उनके बच्चों के नाम और उनकी उम्र क्या है? सबजी बेचने में उनकी मदद कौन-कौन करते हैं? ठेले, रेहडी, दुकान पर उनके अलावा कौन-कौन बैठते हैं? वे कौन-कौन सी सबजीयां बेचते हैं? वे कितने बजे काम शुरू करते हैं वे दिन में लगभग कितने घंटे काम करते हैं हम एक तालिका दे रहे हैं इन में से किनी तीन सबजियों के बारे में कुछ बातें पता करो तीन सबजियां चुनो सबजी एक, सबजी दो, सबजी तीन अब इनके बारे में ये बातें पता करो सब्जी का नाम, उसका दाम, कौन सी जगह से लाई जाती है एक बार में वे कितनी सब्जी खरीदेते है यह सब्जी किन महिनों में ज्यादा आती है मंडी से घर तक अभी आप सुन रही थे कक्षा 4 की पाठे पुस्तक हमारे आसबास का पंद्रवा पाठ प्रस्तुती C I E T N C E R T नई दिल्ली भारत